So hello guys, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके YouTube channel flyingshorthandzone में। सो गाइज, कुछ दिन पहले मैंने एक शॉर्ट नोटिस अपलोड करी थी Sanjay Gandhi post graduate institute of medical science में निकली नॉन टीचिंग पोस्टों के बारे में। तो आज हम इस वीडियो में डिटेल में जानेंगे कि जो वैकेंसी है उसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रहेगी और आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसका जो सिलेक्शन है, यानी कि पोस्ट जिसमें आप अप्लाई करेंगे उसका सिलेक्शन किस मेथड में होगा, क्या उसका क्राइटेरिया है, उन सभी पे डिटेल में जानेंगे। तो देखिए, ये इसकी डिटेल्ड जो है एडवर्टीज़मेंट है जो पब्लिश हो गई है। आप इसकी संजय गांधी की ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जा सकते हैं और, और भी कई आपको वेबसाइट्स पर इसकी पीडीएफ्स मिल जाएंगी, वहाँ से भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए, इसमें जो आपकी वैकेंसी थी उसकी मैं शॉर्ट वीडियो पहले ही बना चुका हूँ। अलग-अलग कैटेगरीज में अलग-अलग वैकेंसी है, तो हम इसमें सिर्फ तीन चार वैकेंसी को ही कवर करेंगे, जिसमें आपका सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट जो कि प्योरली एक एडमिनिस्ट्रेशन पोस्ट है, नॉन टेक्निकल और नॉन टीचिंग पोस्ट है। दूसरा आपको स्टेनोग्राफर, ठीक है, ये दो वैकेंसी है जो हम जिसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए वैकेंसी की बात करें तो देखिए, स्टेनोग्राफर की जो वैकेंसी है वो चौरासी है टोटल, और सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की फोर्टी वैकेंसी है। दोनों का ही जो पे लेवल है चार है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ बेसिक के साथ, प्लस जो आपका H R A, D A, T A, as per the UP government वो आपको दिया जाएगा। चलिए, ग्रे, ग्रुप सी की पोस्ट है, ठीक है, ग्रुप सी की पोस्ट है। तो देखिए, फीस थोड़ा सा अच्छा खासा रखा गया है इसमें, वन थाउजेंड आपका you are category के लिए है और O B C E W S के लिए भी सेम है, और एस सी एस टी के लिए आपका छः सौ रुपये रखा गया है इसकी ऑनलाइन फ़ी, ठीक है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो देखिए, सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के लिए पहला आपका क्राइटेरिया है ग्रेजुएशन होनी चाहिए और नोटिंग ड्राफ्टिंग की नॉलेज होनी चाहिए। देखिए, जो ऑलरेडी वर्किंग है ये पोस्ट उन्हीं के लिए है, क्योंकि इसमें एक साल का एक्सपीरियंस भी मांगा है, और नोटिंग ड्राफ्टिंग जो ऑलरेडी वर्किंग है उन्हें पता है कि नोटिंग ड्राफ्टिंग क्या होती है। इसके साथ साथ आपका टाइपिंग स्पीड आपको आनी चाहिए, यानी कि आपका स्किल टेस्ट कराया जाएगा टाइपिंग का थर्टी वर्ड्स पर मिनट इंग्लिश में, और अगर आप हिंदी से अप्लाई करते हैं तो twenty five words per minute. Experience एक साल का चाहिए, जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। किसी भी autonomous public sector, government, state government, यहाँ तक कि अगर आप कॉन्ट्रैक्चुअल वर्क करते हैं किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में तो भी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। आउटसोर्स वर्कर्स भी हैं तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं, लेकिन एक साल का एक्सपीरियंस आपको चाहिए इसके लिए, ठीक है। अब इसमें एक क्लॉज है, यानी कि अगर आपका अपॉइंटमेंट इस पोस्ट के लिए करा जाता है तो आपको दूसरी लैंग्वेज का टाइपिंग टेस्ट भी क्लियर करना होगा प्रोबेशन पीरियड के दौरान। यानी कि अगर आप इंग्लिश से अप्लाई करते हैं तो आपको हिंदी की टाइपिंग क्लियर करनी पड़ेगी विद इन प्रोबेशन पीरियड, और अगर आप हिंदी से अप्लाई करते हैं तो इंग्लिश की टाइपिंग आपको with in probation period clear करनी पड़ेगी। और अगर आप इन केस इसमें फेल होते हैं तो आपकी सर्विस टर्मिनेट कर दी जाएगी, यानी कि आपको परमानेंट नहीं माना जाएगा और आपको उसी दिन से टर्मिनेट कर दिया जाएगा सर्विस में। ये साफ-साफ लिखा है, ठीक है। इसके बाद आता है आपका स्टेनोग्राफर। देखिए स्टेनोग्राफर की जो पोस्ट है इसके लिए आपका ग्रेजुएट होना जरूरी है। दूसरा, 80 वर्ड्स पर मिनट में हिंदी या फिर इंग्लिश शॉर्ट हैंड आपको आनी चाहिए। टाइपिंग की सेम क्राइटेरिया है सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की तरह कि आपको अलग से जो है 25 वर्ड्स पर मिनट हिंदी, अगर आप स्टेनोग्राफर हैं तो हिंदी की, और अगर इंग्लिश से हैं तो इंग्लिश की 30 वर्ड्स पर मिनट की टाइपिंग आपको आनी चाहिए। इसमें भी क्राइटेरिया यही है कि अगर आप अपॉइंटमेंट के बाद इंग्लिश टाइपर, टाइपिस्ट है और अगर आप हिंदी पास नहीं कर पाते हैं, शॉर्ट हैंड नहीं सिर्फ टाइपिंग चाहिए इसमें, और अगर आप हिंदी से हैं और इंग्लिश टाइपिंग नहीं कर पाते हैं तो आपकी सर्विस को टर्मिनेट माना जाएगा। 2 साल के प्रोबेशन के अंदर आपको ये क्लियर करना है, दोनों बाइलिंगुअल, ठीक है, स्टेनो नहीं टाइपिंग, ठीक है, स्टेनो नहीं टाइपिंग। देखिए इसमें साफ-साफ लिखा है टाइपिंग, ठीक है, बाइलिंगुअल आपकी होनी चाहिए। चलिए अब इसके बारे में देखिए, अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि मोड ऑफ सिलेक्शन आपका क्या रहने वाला है। तो देखिए मोड ऑफ सिलेक्शन बहुत सिंपल है। कॉमन जो आपका रिक्रूटमेंट टेस्ट है ऑनलाइन होगा, सीबीटी होगा, ये आपको कराया जाएगा, ठीक है, कॉमन रिक्रूटमेंट टेस्ट। और ये जो है आपकी लैंग्वेज जो है इसकी एग्जाम की वो इंग्लिश होगी, प्योरली इंग्लिश। ये ध्यान रखना है, केवल इंग्लिश लैंग्वेज में आपका एग्ज़ाम कराया जाएगा, हिंदी नहीं होगी। यानी कि जो भी आपका सिलेबस होगा वो सिर्फ और सिर्फ उसके क्वेश्चंस इंग्लिश में होंगे, हिंदी का आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा। दूसरा, जो भी इस कॉमन रिक्रूटमेंट टेस्ट को पास करेगा उसको अगले यानी कि स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। अच्छा, इसमें आपका पूरा ब्यौरा है कि कितने नंबर का होगा, कितने क्वेश्चंस होंगे। तो देखिए 100 मार्क्स का आपका पेपर होगा 2 घंटे का, और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। इसमें जो है 60 मार्क्स, ये 60 मार्क्स आपका होगा। क्वेश्चंस जो होंगे वो आपके 60 मार्क्स के होंगे। 10 आपकी जनरल इंग्लिश होगी, 10 जनरल नॉलेज होगी, 10 आपकी रीजनिंग होगी और 10 मार्क्स की मैथमेटिकल एप्टीट्यूड होगी।
अच्छा, इसमें एक चीज़ और है, जो 60 मार्क्स का है वो टोटल नहीं है, I think total 100 marks का है। 60 का जो है आपका वो सब्जेक्ट रिलेटेड या पोस्ट स्पेसिफिक होगा। यानी कि आप ये समझिए, जो दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ में पोस्टें क्रिएट होती हैं स्टेनोग्राफी की, तो उनमें पोस्ट स्पेसिफिक क्वेश्चंस पूछे जाते हैं फिफ्टी से एटी मार्क्स का। इसमें क्या होता है कि आपको शॉर्ट हैंड भी पूछ सकता है, आपको कोई आउटलाइंस पूछ सकता है, या आउटलाइन के ऑप्शंस देंगे भाई ये कैसे बनेगा वो पूछ सकता है, पिटमेंट या जो भी है। इसके अलावा इसमें देखिए स्टेनोग्राफी का मेन काम होता है noti minutes of the meeting, DO, demi demi official letters, क्योंकि इंग्लिश में ही पेपर होगा इसलिए मैं आपको बता देता हूँ। अर्ध सरकारी पत्र जो होते हैं, डेमी ऑफिशियल लेटर्स, ठीक है, लेटर्स कैसे बनते हैं, मेल्स कैसे सेंड होती हैं, and minutes of the meeting कैसे बनते हैं, तो इन सभी से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो ये पोस्ट स्पेसिफिक हो गया। इसके बाद आपका दस इंग्लिश, दस जनरल नॉलेज, दस की रीजनिंग, दस की मैथमेटिकल एप्टीट्यूड, कुल मिला के आपका सौ नंबर का क्वेश्चन जो है वो आपका तैयार होगा इस तरीके से। देखिए इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है, वन थर्ड आपकी नेगेटिव मार्किंग है। मिनिमम क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड भी फिक्स किया गया है, यानी कि 50 परसेंट you R, E W S और ओ बी सी के लिए, और 45 परसेंट आपका एस सी और एस टी के लिए रिजर्व किया गया है। इसके बाद जो भी देखिए डिटेल्ड सिलेबस जो है वो अपलोड कर दिया जाएगा बाद में, ठीक है, वेबसाइट पर। स्किल टेस्ट कराया जाएगा एग्जाम के बाद जो शॉर्ट लिस्ट होंगे, और स्किल टेस्ट आपको पता ही है, अगर आप सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के हैं तो टाइपिंग होगी, और अगर आप स्टेनो से हैं तो टाइपिंग और शॉर्ट हैंड दोनों कराई जाएगी। फाइनल मेरिट जो है आपका कैसे बनेगा देखिए। अच्छा, इसमें एक और चीज़ है कि जो भी एलिजिबिलिटी स्टेटस है स्किल टेस्ट का या टेक्निकल एग्जामिनेशन का, वो आपका इंस्टीट्यूट डिक्लेयर करेगा कब, सीआरटी के बाद, अगर रिक्वायर्ड होती है तो। और ज़रूरत ज़रूर रिक्वायर्ड होगी, क्योंकि शॉर्ट हैंड की जो एरर परसेंटेज है वो बहुत ज़रूरी होती है कि कई जगह आपकी फाइव परसेंट है, कई जगह सेवन है, कई जगह टेन है, तो वो भी डिसाइड करना ज़रूरी है कि कितनी एरर माफ़ होगी। तो ये आपको बाद में बताया जाएगा। फाइनल मेरिट जो है वो केवल और केवल आपके सीआरटी कॉमन रिक्रूटमेंट टेस्ट के बेस पर बनाया जाएगा। सो गाइज, अगर ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you so much.